हलो प्रेंट्स मैं सतीस रंजयन आप सब का वेलकम करता हूँ अपनी यूटूब चैनल पे दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 8 रूल अप SPC के बारे में SPC का जो 8 रूल होता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे दोस्तों इसमें हम लोग इसको हम लोग कंट्रोल चार्ट के तुरू समझेंगे ग्राब के तुरू समझेंगे और इसके जो possible cause होते हैं उसको भी हम लोग समझने वाले हैं तो दोस्तों मैं इसको one by one समझाऊंगा आप लोगों को तो वीडियो को end तक देखना आप लोग और समझना क्या रूल होते हैं और इसके possible cause कौन कौन से होते हैं जिसकी बज़़से यह variation आती है तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं दोस्तों यह 8 rule of SPC आप लोगों के लिए जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि यह control chart जो SPC में हम लोग बनाते हैं उसके graph के उपर depend है उससे हमें यह पता चलता है कि हमारे process में किस तरीके का variation आ रहा है दोस्तों जो SPC का 8 rule है यह process के special cause of variation के उपर है ना कि common cause of variation के उपर तो यह बाते द्यान रखना आप लोग यह special cause variation के उपर बना हुआ है जिसको हम लोग किस तरीके से eliminate कर सकते हैं अपने process से मैंने SPC के उपर भी video बनाई हुई है तो दोस्तों आप लोग उसको भी देख सकते हैं और types of variation के उपर भी बनाए हुआ है तो यह मेरे description में मिल जाएगा इसका link आप लोग वहां से भी इसको देख सकते हैं और समझ सकते हैं कंट्रोल चार्ट में जो जोन होते हैं उसको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि उस जोन के अधार पे ही यह 8 रूल बने हुए है तो चलिए उसको हम लोग कंट्रोल चार्ट के थूरू समझ से दोस्तों यह हमारा कंट्रोल चार्ट है जिसमें की x-axis indicate करता है number of subgroup को जो भी हमने rating collect किये वो कितने group के हैं वो number होते हैं उसमें y-axis represent करता है जो हमारा UCL है LCL है और mean है इसके value को represent करता है दोस्तों इसमें 3 zone बने हुए है जो हमारा mean है mean जिसको center line हम लोग बोलते हैं उसके जो सबसे निकट का zone है उसको हम लोग C zone बोलते हैं center line के उपर भी और नीचे भी ये C zone होता है उसके बाद B zone होता है उपर भी और नीचे की तरफ भी और उसके बाद zone A होता है जो सबसे उपर होता है जिसको की हम लोग जो ये zone divide किये गए हैं इनको हम लोग sigma से भी indicate कर सकते हैं. Sigma, जो zone C होता है, उसको first sigma भी बोलते हैं, zone B को second sigma बोलते हैं, और zone C को third sigma बोलते हैं. तो चलिए अब हम लोग 8 rule को इस control chart में समझते हैं. दोस्तों जो पहला rule है, वो है, वो कहता है, one or more points are beyond the specification limit, और more than three sigma, from the center line or mean. मतलब यह कि यह कहता है कि एक या एक से ज़्यादा point, a specification limit से बाहर है. इसको हम लोग large shift भी बोलते हैं, इसके कुछ possible cause हैं, जैसे पहला है, कि new operator doing the job, job को new operator कर रहा है, wrong setup, तीसरा operation skipped, operation complete नहीं हुआ है, चोथा power failure, तो यह possible cause हैं इसके, जिसकी बज़ा से यह आता है, इस तरीके से इसका graph है यह, इसमें देखिए, देखिए आप, जो इसका एक point है, वो specific concern limit से उपर चला गया है, बाहर चला गया है, जो दूसरा rule है, वह है, seven or more consecutive point in, in a row of same side of the mean, मतलब कि seven, जो साथ point आएंगे, वो mean के एक तरफ ही होंगे, जो zone C है, उसमें आएंगे, या तो नीचे आएंगे, या उपर की तरफ आएंगे, इसको हम लोग small shift भी बोलते हैं, इसके कुछ possible cause है, उसको देखते हैं, पहले होता है, raw material change, दूसरा होता है, change in work instruction, different measurement device, change in maintenance program, change in setup procedure, यह इसका graph है, दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, कैसे data plot हुआ है, इसके अंदर, दोस्तों, जो तीसरा rule होता है, वो कहता है, कि 7 or more consecutive points in a row, is steadily increasing or decreasing, मतलब, जो 7 या उससे ज़्यादा point है, वो है, एक साथ या तो उपर जा रहे हैं, या एक साथ नीचे आ रहे हैं, इसको हम लोग trend pattern भी बोलते हैं, इसके कुछ possible cause है, tool का wear out होना, temperature का effect, कभी cooling हो रही है, कभी heating हो रही है, यह इसके graph है, दोस्तों, देख लीजे, कैस किस तरीके से, जो point है, वो उपर जा रहे हैं, और नीचे आ रहे हैं, दोस्तों, जो चौथा rule है, वो कहता है, कि चौथा point, continuous, up and down हो रहा है हो, इसको हम लोग over control भी बोलते हैं, over control pattern भी बोलते हैं, दोस्तों, यह इसका graph है, इसमें देखिए, आप लोग इस तरीके से, point, एक उपर जा रहा है, एक नीचे जा रहा है, उपर नीचे इस तरीके से हो रहे हैं, यह over control pattern के अंदर आता है, इसके कुछ possible cause हैं, उसको देखते हैं, tempering by operator, operator के दौ़ारा छेड़ चाड़ करना, alternating raw material, यह हैं इसके possible cause, दोस्तों, जो पाँचवा rule है, same side में, यह तो उपर की तरब, यह नीचे की तरब, इसके कुछ possible cause है, जैसा कि हमने possible cause, rule 1 में बात किया था, same हो ही, इसमें possible cause अपलाई होंगे, new person, doing the job, wrong setup, measuring error, इस तरीके के possible cause आएंगे, इसके अंदर भी, यह इसका graph है, इस तरीके से graph बनता है, इसको समझिये, दोस्तो, rule number 6 कहता है, 4 out of 5 consecutive points in zone B, same side of the mean, मतलब center line से, center line को mean भी बोलते हैं, 5 में से 4 point zone B में है, एक zone A में यह zone C में है, यह तो mean के उपर, यह mean के नीचे, इसके कुछ possible cause है, जैसा कि हमने rule number 2 में बात किया था, जो possible cause, वहीं से पोसिबल cause इसके अंदर भी आएंगे, रा मेंटेरियल चेंज, चेंज इन वार केंस्ट्रक्शन, डिफरेंट मेजर्मेंट, इसके possible cause हैं, दोस्तो, जो 7 वा रूल है, वह है 15, 15 पॉइंट इन रो, within zone C, of any side of the center line, मतलब कि 15 point होंगे, वह जों C के अंदर होंगे, mean के दोनों तरफ, या तो एक तरफ उपर की तरफ हो सकते हैं, या नीचे की तरफ, या नीचे उपर दोनों तरफ हो सकते हैं, इसको stratification भी बोलते हैं, इसके कुछ possible cause है, जैसे कि data mixed with, data mixed हो गया आपका, एक process, दूसरे process के साथ, data का mix होना cause होते हैं, जो आटवा rule है, वह है 8 consecutive points with no point in zone C, मतलब कि 8 जो point है, उन मेंसे एक भी point zone C के अंदर नहीं है, या तो वो zone B में है या zone A में है, zone C के अंदर एक भी point नहीं है, इसको mixture pattern भी बोलते हैं, इसके possible cause हैं, जैसे कि अभी मैंने 7th rule में बात किया, same possible cause इसमें भी apply होते हैं, तो दोस्तों ये थे ASBC के 8 rule, जिसको मैंने अच्छे तरीके से explain किया है आप लोगों को possible cause के सांथ, इसको हमने summarize भी किया है, देखिए इस तरीके से मैंने इसको summarize किया है, एक चाट के तरूँ, दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छे लगी हो, तो इसको like करें, comment करें और मेरे चैनल को subscribe करें, ताकि जो आगे आने वाली वीडियो है, उसका notification आपको पहले मिल जाए, धन्यवाद आपका.